आज हम लोग बात करने वाले हैं graph traversal की कि क्यों हम लोग किसी graph को ट्रैवर्स करना चाहेंगे एंड एक्चुअल में graph traversal का मीनिंग क्या होता है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि graph traversal को लेकर लोगों के दिमाग में बहुत सारी चीज़ें होती हैं और एक्चुअल में traversal का क्या मतलब होता है ये हम आज देखने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर graph traversal refers to the process of visiting यानी कि checking एंड और updating each vertex in a graph. यानी कि अगर मान लो मेरे पास एक बहुत बड़ा graph है और मैं उस graph के अंदर एक एक नोड को विजिट करना चाहता हूँ तो वो मैं कैसे करूँगा। अब आप लोग कहोगे यार एक एक करके कर लो सारे नोड्स को विजिट, दिक्कत क्या है। बट ये चीज़ इसलिए आपके दिमाग में आती है क्योंकि आप बात करते हो एक छोटे graph की। मान लो ये एक graph है, ठीक है, और यहाँ पर मैं नंबर डाल देता हूँ ज़ीरो वन टू थ्री कुछ इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक graph बना दिया, अब मैं इनको कनेक्ट भी कर देता हूँ, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आराम से मैंने इनको कनेक्ट कर दिया। हो सकता है एक और यहाँ पर हमारे पास नोड हो जो कि फोर होगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से हमारा graph दिखेगा। बट इस graph को ट्रैवर्स करना इतना आसान है कि आप पहले वन पर जा सकते हो, आप कहोगे फिर मैं यहाँ चला जाऊँगा, फिर मैं फोर पर चला जाऊँगा, फिर मैं टू पर चला जाऊँगा, फिर मैं थ्री पर चला जाऊँगा। अब इमेजिन करो एक बहुत ही जायंट graph, इतना बड़ा graph जो कि देख के आपके होश उड़ा दे। अगर आप लोग ये बैकग्राउंड इमेज देख पा रहे हो, ये देखो ये कितनी बड़ी बैकग्राउंड इमेज है और उसके अंदर कितने ज़्यादा नोड्स हैं जो graph इस बैकग्राउंड इमेज के अंदर दिखाया गया है, तब आपको पता चलेगा कि ये जो बात मैं बोल रहा हूँ उसका क्या मतलब है। तो ये जो बैकग्राउंड इमेज हमने यहाँ पर यूज़ की हुई है, इसके अंदर हो सकता है एक लाख पॉइंट्स हो, ठीक है। मैं आपसे कहता हूँ कि यार आप जो है इस graph को ट्रैवर्स करो, तो आप क्या करोगे, एक एक नोड्स को पकड़ोगे। मान लो मैं इस बैकग्राउंड इमेज को थोड़ा सा यहाँ पर दिखाऊंगा आपको। मान लो आपने ये वाला नोड जो है वो विजिट कर लिया, आपने कहा है लो यार मैं ये वाला नोड विजिट कर रहा हूँ, फिर आपने कह दिया मैं ये वाला कर रहा हूँ, फिर आपने कह दिया मैं ये वाला कर रहा हूँ, फिर ऐसे ही आपने सारे नोड्स को विजिट करने के लिए जो है यहाँ पर आ, कोशिश करी सारे नोड्स को विजिट करने की, but there is a chance कि आपका जो नोड है वो मिस हो जाए। और जब आपको कोई ऐसा नोड दिखेगा जहाँ पर बहुत सारे विजिटेड नोड्स हैं, हो सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाओ। मेरे कहने का कुल मिलाकर मतलब यह है कि हमें एक प्रॉपर एल्गोरिदम चाहिए जो कि हमें पूरे graph को ट्रैवर्स करने में मदद करे। Let us assume कि जो graph है वो बहुत सारे घर हैं, ठीक है, बहुत सारे घरों का graph है। और अगर मैं लोकेशंस के graph की बात करूं तो गूगल मैप एक बहुत अच्छा एग्जांपल है इस चीज़ का। अब मान लो हम ये कहते हैं कि यार हमें सारे घरों के अंदर एक स्पेशल तरह की लाइट इंस्टॉल करवानी है जो कि एक आरजीबी लाइट होगी और जो सबके घरों में चमकेगी। बहुत अजीब सी बात है, मुझे मालूम है, बट थोड़ा सा बेयर करो मेरे साथ। अब ये जब भी आप करोगे ऐसा तो होगा क्या कि let us से हमारे पास हंड्रेड हाउसेज हैं, ठीक है, हंड्रेड हाउसेज। इन हंड्रेड हाउसेज में हमें आरजीबी लाइट इंस्टॉल करवानी है। तो क्या आप एक एक करके सारे हाउस को देखोगे? There is a chance कि मिस हो जाएं इनमें से एक graph. कहने का मतलब ये है कि अगर मैंने आपको एक graph दे दिया, इन हाउसेस के graph को आम, दे दिया, यानी कि जो नोड है वो एक हाउस है, तो क्या होगा कि देयर इज़ अ चांस कि आप कोई हाउस मिस कर दो। और ये जो यहाँ पर मैंने आ, ये बना रखे हैं, इसके जो एजेस हैं वो पाथ्स हैं। ये एक हाउस है, जो इसकी नोड है वो हाउस है, और इसको आप समझ लो ये पाथ है, ठीक है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पर जाने का रास्ता। तो let us से आप इस वाले हाउस को विजिट करते हो, फिर इस वाले को करते हो, फिर आप यहाँ से यहाँ जाओगे, तो हो सकता है कि ये एक बहुत बड़ा नेटवर्क हो एंड let us से ये ग्राफ ऐसे एक्सटेंड होता हुआ यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। Node number let us say seven यहाँ पर आ गया, और let us say seven seven eight nine एक और नोड आ गया, यानी कि इतने सारे नोड्स हैं इस ग्राफ में। सो, कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि when we have a huge graph, एक बहुत बड़ा ग्राफ जब हमारे पास होता है, तो हम सिर्फ देखकर, हम हम इंसान हैं, हम देखकर तो ये पता लगा सकते हैं कि यार इस ये एक हाउस है, इसमें इतने नोड्स हैं, ये ऐसा वो वैसा, बट एक कंप्यूटर को एक प्रॉपर तरीका चाहिए ग्राफ को ट्रैवर्स करने का। तो ट्रैवर्स करने का मतलब सिंपल है, हर नोड को विजिट करना है। और क्यों हम हर नोड को विजिट करना चाहेंगे? मे बी आप एक सिटी से दूसरी सिटी में जाना चाहते हो और आप बीच में कुछ और प्लेसेस विजिट करना चाहते हो as a stop. For example जैसे आप कहते हो कि यार मैं जाना चाहता हूँ फ्रॉम दिल्ली टू से जयपुर, और आप रास्ते में कोई स्पेशल पेट्रोल पंप है उस पर रुकना चाहते हो, एक स्पेसिफिक पेट्रोल पंप में जहाँ पर आपको डिस्काउंट मिलने वाला है, तो उसका पाथ ड्रॉ करने के लिए और भी बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जिनका आप लोग यूज़ करना चाहोगे। बट अभी के लिए आप लोग ऐसा समझ लो कि यार हमें traversal करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, ठीक है। सो आई होप कि आपको ये तो कम से कम समझ में आ गया कि traversal क्यों करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि graph traversal हमने समझ लिया क्या होता है, हमने ये देख लिया कि graph traversal के algorithms होते हैं। तो दो मुख्य तौर पर algorithms हमारे पास होते हैं graph traversal के, एक होता है ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च, एक होता है डेप्थ फर्स्ट सर्च, और इन दोनों को हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं, कोड भी लिखेंगे और अच्छी तरह से समझेंगे। बट एक बहुत ही रफ आइडिया आप लोगों को देना चाहूँगा इस वीडियो के अंदर कि ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च क्या होता है और डेप्थ फर्स्ट सर्च क्या होता है। मैं ये वाले ग्राफ का एग्जाम्पल लूँगा, मैं यहाँ पर ये जो ग्राफ है इसका एग्जाम्पल लूँगा। इस ग्राफ के अंदर आप लोग देखो, मान लो कि मैं इस नोट्स को विजिट करना स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, मैं ज़ीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मैंने ज़ीरो को विजिट कर लिया, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ से कहाँ जा सकता हूँ, मैं वन पे जा सकता हूँ, टू पे जा सकता हूँ, और एक बार मैं लेटर से वन पर चला गया, तो एक बार मैं वन पर चला गया तो वन से मैं वापस फोर पर जा सकता हूँ, फिर वापस आ सकता हूँ, फिर थ्री पर जा सकता हूँ। There are lot of way to traverse a graph, ठीक है। बट यहाँ पर ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च क्या कहता है, कहता है कि सबसे पहले कोई भी एक नोड पकड़ो, उस नोड को पकड़ने के बाद उससे जितने भी नोड्स कनेक्टेड है उनको विजिट कर लो, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को एक टर्मिनोलॉजी से मिलाना चाहता हूँ जो कि है एक्सप्लोरेशन क्या होता है, एक vertex को एक्सप्लोर करने का क्या मतलब है, और विजिट करने का क्या मतलब है, ठीक है। यानी कि हम एक पर्टिकुलर vertex को एक्सप्लोर अगर कर रहे हैं तो किस तरह से करेंगे। दो टर्मिनोलॉजीज हैं जिनकी बात करना चाहूँगा यहाँ पर। सबसे पहले तो यहाँ पर देखो, we have already looked into tree traversal algorithms. तो traversal क्या होता है ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो इस पर तो ज़्यादा प्रकाश डालने की ज़रूरत थी भी नहीं, बट अगेन मैंने थोड़ा सा यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया। एक टिपिकल graph traversal algorithm के अंदर हम ट्रैवर्स करते हैं सारे नोड्स को, हम सारे के सारे जो नोड्स हैं ग्राफ के उनको ट्रैवर्स करते हैं। जैसे कि अगर ये वाले ग्राफ के अंदर मैं आपको बताऊं तो ये सारे नोड्स को मैं विजिट करूंगा, मैं ज़ीरो को करूंगा, वन को करूंगा, सबको विजिट करूंगा, ठीक है। ज़ीरो भी आएगा, वन भी आएगा, और उसी के साथ साथ आपका सारे के सारे नोड्स जो हैं आपके वो आएंगे, ठीक है। वन सेवन नाइन, नाइन नहीं है सॉरी सिक्स है, फाइव टू, जितने भी नोड्स है, कहने का मतलब है वो सारे के सारे आएंगे, ठीक है। हम ट्रैवर्स करते हैं सारे नोड्स को और हम क्या करते हैं उसको ऐड करते हैं to a collection of visited nodes, ठीक है। तो विजिटिंग का मतलब ये होता है कि मैं एक पर्टिकुलर नोड को विजिट कर रहा हूँ और उसको विजिट करके मैंने उसको अपने कलेक्शन ऑफ विजिटेड नोड्स में ऐड कर लिया। बट एक और टर्म होता है जिसका नाम होता है एक्सप्लोरेशन। एक्सप्लोरेशन का मतलब होता है कि किसी भी एक पर्टिकुलर नोड से कनेक्टेड जितने भी नोड्स हैं उनको विजिट करना। तो यहाँ पर अगर आप लोग आओ वापस तो देखो मैंने ज़ीरो को काट दिया है, और यहाँ पर काटने का मतलब ये है कि zero is explored, zero explore हो चुका है, ठीक है। अब क्योंकि ज़ीरो एक्सप्लोर हो चुका है इसलिए हमने उसको काट दिया, अब हमें उसको वापस देखने की ज़रूरत नहीं है। अब हम किसको एक्सप्लोर करेंगे, अब हम वन को एक्सप्लोर करेंगे। और वन को एक्सप्लोर करने के लिए किसको विजिट करेंगे, हम फोर को विजिट करेंगे, हम थ्री को विजिट करेंगे। क्या हम ज़ीरो को विजिट करेंगे दोबारा? नहीं, हम नहीं करेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी कर लिया है। तो वन भी एक्सप्लोर हो चुका है, तो वन भी एक्सप्लोर हो चुका है। सिमिलरली हम सारे नोड्स को ऐड करते जाएंगे इस लिस्ट में और एक्सप्लोर करते जाएंगे। मैं अगले वीडियो में डिटेल में आपको बताऊंगा इस एल्गोरिथम के बारे में, जस्ट आपको एक थोड़ा सा आइडिया दे रहा था। हम बहुत डिटेल में समझेंगे, अगर अभी समझ में नहीं भी आया तो कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि मैं आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से ये एल्गोरिथम समझाने वाला हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे क्यू डेटा स्ट्रक्चर को, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट कर रहे हैं। क्यू डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है, जो पहले गया क्यू के अंदर, अगर आप जा रहे हो ट्रेन टिकट का आ, वो ख़रीदने के लिए, टिकट खरीदने के लिए ट्रेन का, और आप लाइन में लगते हो, तो जो पहले लगा है लाइन में वही टिकट लेगा, और अगर नहीं आप पहले लगे हो, आप बाद में लग के पहले टिकट लेके दिखा देना मुझे, खासकर दिल्ली के अंदर, ठीक है, तो नहीं ले सकते, ठीक है। तो क्यू जो होता है वो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होता है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे क्यू डेटा स्ट्रक्चर, ठीक है। तो क्यू डेटा स्ट्रक्चर का इस्तेमाल किया जाएगा यहाँ पर ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च को इम्प्लीमेंट करने के लिए, ठीक है। सो I hope कि एक अच्छा आइडिया लग गया कि डेटा स्ट्रक्चर्स जो है वो क्यों यूज़ किए जाते हैं। अब यहाँ पर हम लोग क्यू को दोबारा इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, हम क्यू देख चुके हैं क्या होती है, कैसे यूज़ होती है, और हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर क्यू का एक इम्प्लीमेंटेशन यूज़ करेंगे। हम एज्यूम करेंगे सब कुछ क्यू से रिलेटेड जो N Q D Q functions हैं वो सारे के सारे हमें अवेलेबल हैं, क्योंकि यार दोबारा से हम क्यू डेफिनेटली नहीं पढ़ेंगे यहाँ पर। और सिमिलरली डेप्थ फर्स्ट सर्च में हम लोग स्टैक डेटा स्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं।
तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ स्टैक डेटा स्ट्रक्चर, यहाँ पर लिख देता हूँ क्यू डेटा स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर क्यू डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ किया जाता है और नीचे स्टैक डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ किया जाता है, जो कि आने वाले वीडियोस में आप लोग को डेफिनेटली सेंस बना देगा। तो अगले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च को, और बहुत डिटेल में देखेंगे, एल्गोरिदम को समझेंगे, ये समझेंगे कि क्यों हम लोग उस एल्गोरिदम को इस तरह से इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। फिर उसके बाद मैं कोड भी आपको लिखाऊंगा। सेम चीज़ हम लोग डेप्थ फर्स्ट सर्च के लिए करेंगे। तो आने वाले वीडियोस में तो यार यही होने वाला है। आई होप कि मज़ा आ रहा है आपको data structures and algorithms course के अंदर। अ, मुझे यार एक कमेंट करके आप लोग बताओ कि यार मज़ा आ रहा है, ताकि मुझे पता चले कि यार आप लोग वॉच कर रहे हो इन वीडियोस को यहाँ तक और मज़ा आ रहा है अगर, तो एक कमेंट ज़रूर लिखना कि यार मज़ा आ रहा है इस कोर्स में। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, Playlist को ज़रूर एक्सेस कर लेना and I will see you next time.